Hello friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो friends, animal का प्री टीजर लॉन्च हुआ है, जिसमें मैंने देखा कि काफ़ी अच्छा जो है गोल्डन डिज़ाइन यहाँ पे यूज़ किया गया था, golden text और गोल्डन मंडाला का जो पैटर्न है वो यूज़ किया गया है। तो वो कैसे आप बना सकते हैं aftereffects के अंदर, तो सारी चीज़ें बताने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। तो friends, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी अच्छा डिज़ाइन जो आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। यदि बात करें टेक्स्ट की, तो टेक्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा टेक्स्ट जो है इसके अंदर जो है आपको देखने मिल रहा है। तो पूरा का पूरा golden text और ये पूरा गोल्डन जो पूरा पैटर्न देखने मिल रहा है, तो ये कैसे बनाना है सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम aftereffects open कर लेंगे। यहाँ पे हम एक नया कंपोजिशन क्रिएट कर लेते हैं nineteen twenty by one zero eight zero पे थर्टी फ्रेम रेट यहाँ पे चूज़ कर लिया, दस सेकेंड के ड्यूरेशन यहाँ पे मैंने चूज़ कर लिया। Then यहाँ पे ओके कर दूंगा मैं। अब हमको जो है यहाँ पे कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो सारी चीज़ें जो है मैं यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च करना है स्टूडियो रिफ्लेक्शन। गूगल में आप जैसे सर्च करेंगे स्टूडियो रिफ्लेक्शन, तो ये इमेज आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगी। तो इसको सिंपल आपको डाउनलोड कर लेना है। तो सिंपल मैं क्या करूँगा, मैंने डाउनलोड करके रखी हुई है तो मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो देखिए मैंने यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई थी, तो यहाँ पे इसको मैंने इंपोर्ट कर लिया। तो मेरे को यहाँ पे एक नया कंपोजिशन क्रिएट करना है जिसका नाम रख दूंगा मैं यहाँ पे गोल्डन रिफ्लेक्शन। तो यहाँ देखें गोल्डन रिफ्लेक्शन मैंने यहाँ पे इसका नाम रख दिया कंपोजिशन का, और इसके अंदर इस इमेज को मैं इंपोर्ट कर लूँगा। और इसका जो साइज़ है यहाँ पे मैं इसको जो छोटा कर दूंगा यहाँ पे, और इसके इसमें जो इफेक्ट है वो मैं लगाऊंगा सीसी रेपेटाइल। तो ये देखिए यहाँ पे रेपेटाइल सीसी रेपेटाइल आपको इस इफेक्ट जो है इसके अंदर लगा देना है, और इसके जो विड्थ है वो आपको एक्सपेंड कर देनी है। देखिए मैंने यहाँ पे जो है इसकी विड्थ जो है एक्सपेंड कर दे रहा हूँ, हाइट भी एक्सपेंड कर दी मैंने। तो ये देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। साइज़ वगैरह इसकी जो है कम ज़्यादा करके आप देख सकते हैं, जितने भी आपको रखनी हो तो उतना आप यहाँ पे इसको रख सकते हैं। Then इसके बाद मैं यहाँ पे कॉम्प वन पे वापस से जाऊँगा मैं, और यहाँ पे सिंपल मेरे को एक टेक्स्ट ऐड करना है। तो टेक्स्ट यहाँ पे सैंपल के लिए मैं यहाँ पे अपना नाम लिख ले रहा हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे अपना नाम जो है ऐड कर लिया है। इसको जो हम प्रॉपर अलाइन कर लेंगे। आप फॉन्ट वगैरह देख सकते हैं यहाँ पे, ये फ्री फॉन्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं the font website से, जहाँ से मैंने डाउनलोड किया हुआ है। और इसको प्रॉपर आपको यहाँ पे क्या करना है कि आपने जो कंपोजिशन इंपोर्ट की है, जो बनाई है गोल्डन रिफ्लेक्शन, तो इसको भी आपको इंपोर्ट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे कंपोजिशन इंपोर्ट कर लिया है। उसके ऊपर जो है टेक्स्ट यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है। तो जो यहाँ पे कंपोजिशन है इसको हम ट्रैक मैट कर देंगे टेक्स्ट के साथ में। तो ये देखिए इस तरीके से कुछ आपको यहाँ पर लुक देखने मिल जाएगा। अब सिंपल आपको करना क्या है कि इस कंपोजिशन के ऊपर जो है आपको कुछ इफेक्ट अप्लाई करने हैं। तो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे, तो इसमें मैं इफेक्ट डालूंगा सबसे पहले टिंट। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे टिंट इफेक्ट डाल दिया है। Then इसके बाद मैं यहाँ पे इसका जो कलर है वो यहाँ पे मैं थोड़ा सा गोल्डन लुक कर ले आऊँगा। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको थोड़ा सा गोल्डन कलर यहाँ पे आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ मैं इसको।
तो कुछ इस तरीके का कलर मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया है। इसके बाद में मेरे को यहाँ पे डालना है कर्व, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है कर्व। तो कर्व से पहले हम यहाँ पे एक इफेक्ट डाल देंगे, यहाँ पे हमको डालना है सी सी ब्लॉबलाइज। तो यहाँ पे जो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन आपको देखने मिल रहा है ब्लॉबनेस का, तो इसमें आपको जाना है और सिंपल यहाँ पे आपको टेक्स्ट चूज़ कर लेना है। टेक्स्ट चूज़ करने के बाद में आपको सोर्स में effect and mask preset choose कर देना है। देन यहाँ पे जाना है, आपको इसको अल्फा कर देना है। तो आप देखेंगे काफ़ी अच्छी डिटेल्स जो है आपको यहाँ पे देखने मिल जा रही हैं। थोड़ा सा मैं जूम इन कर ले रहा हूँ। अब आप देखेंगे तो यहाँ पे जो इस टेक्स्ट की जो डिटेल्स हैं इसको हम और ज़्यादा बढ़ाएंगे। तो जो सॉफ्टनेस है, तो सॉफ्टनेस को हम यहाँ पे कम कर देंगे, तो समथिंग कर देंगे हम यहाँ पे सेवन। तो ये देखिए सेवन इतना देखने में मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो मैंने इसको यहाँ पे इतना चूज़ कर लिया। आपको जो भी बेस्ट लगता है आप वो यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। देन इसके बाद में आपको यहाँ पे जो कट अवे है इसको आपको थोड़ा सा कम कर देना है और इसको समथिंग मैं रख दूंगा फिफ्टीन, मुझे ठीक लग रहा है देखने में, तो ये मुझे सही लग रहा है देखने में। अब इसके बाद में आपको क्या करना है कि इसमें एक इफेक्ट अप्लाई करना है जिसका नाम है ऑफसेट। तो ये देखिए ऑफसेट मैंने यहाँ पे डाल दिया। देन इसके बाद में मैंने यहाँ पे की लगा दी है और आगे जा कर के इसको जो है हम थोड़ा सा बढ़ा देंगे। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा जो डिज़ाइन है यहाँ पे देखने मिल जा रहा है आपको। बट आपको घबराने की जरूरत नहीं, जो टेक्स्ट कट रहा है तो इसके लिए आपको जो ऑफसेट है इसको ऊपर रख देना है। तो जैसे आप ऊपर रख देंगे तो यहाँ पे जो प्रॉपर डिज़ाइन जो है यहाँ पे सही हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से जो डिज़ाइन यहाँ पे सही हो गई है और काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे रिफ्लेक्शन आपको देखने मिल रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई भी लाइट जो है किसी मेटल के ऊपर जैसे लाइट डालते हैं तो वहाँ पे जो साइन आता है वो वाला इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। अब सिंपल इसमें एक इफेक्ट और अप्लाई करेंगे हम जिसका नाम है कर्व। तो यहाँ पे हम कर्व डाल देंगे। देन इसके बाद में इसको जो है ऊपर के साइड से थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर कर देंगे ताकि बहुत ही अच्छा जो साइन है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको देखने मिल जा रहा है। देन नीचे साइड में थोड़ा सा डाउन कर देंगे इसको और ये देखिए बहुत ही अच्छा साइन आपको यहाँ पे देखने मिल गया। ओरिजिनल जैसे लाइट पड़ती है किसी भी गोल्ड के ऊपर, किसी भी मेटल के ऊपर, स्टील के ऊपर, तो वैसी लाइट आपको यहाँ पे देखने मिल जाती है। तो ऑलमोस्ट आप देखेंगे जो टेक्स्ट है हमारा रेडी हो गया है यहाँ पे गोल्डन टेक्स्ट जो है। अब आप कोई सा भी टेक्स्ट यहाँ पे चेंज कर देंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रघुवंशी। तो ये देखिए आपको जो केवल टेक्स्ट चेंज करना है और यहाँ पे गोल्डन जो लुक है, पूरी थीम जो हमने बनाई हुई है वो ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे चेंज हो जाएगी। तो बहुत ही अच्छा डिज़ाइन हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। अब इसके बाद जो आता है वो जो इफेक्ट आपने देखा था डिज़ाइन पूरी है वो है मंडाला इफेक्ट। तो मंडाला जो डिज़ाइन है वो हमको आपको डाउनलोड कर लेने हैं। तो सिंपल आप सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी डिज़ाइन देखने मिल जाएंगे। तो ये देखिए गूगल में एक डिज़ाइन मैंने सर्च की हुई है। तो इसको आपको सिंपल जो है पीएनजी इमेजेस जो है इसका बना लेना है। तो पीएनजी इमेज कैसे बनाना है, कैसे क्या करना है, बहुत सारी वीडियोज़ में मैंने बताया हुआ है। और यदि आप लोग जानना चाहते हैं कैसे किसी एक जेपीजी इमेज का पीएनजी इमेज बनाना है और कैसे वाटरमार्क वगैरह हटाना है, तो बहुत सारे ऐसे एआई वगैरह हैं, जैसे कि वाटरमार्क रिमूवर एक एआई है, तो यहाँ पे इससे जो है वाटरमार्क रिमूव कर सकते हैं। देन फिर यहाँ पे इसका जो बैकग्राउंड है वो इसको रिमूव कर सकते हैं। बहुत सारी वीडियोज़ में मैंने बताया हुआ, तो आप वहाँ पे एक बार देख लें। देन इसके बाद में हमको सिंपल करना क्या है कि हमको आ जाना है सिंपल, हमको वो इमेज जो है डाउनलोड कर लेनी। तो ये देखिए मैंने इमेज जो है डाउनलोड कर ली है रिमूव करके। देन इसके बाद में हमको एक नया कंपोजिशन क्रिएट कर लेना है। तो देखिए कंपोजिशन क्रिएट करने के बाद में आपको क्या करना है कि इस इमेज को इंपोर्ट कर लेना है यहाँ पे।
अब कितना साइज़ वगैरह आप रखना चाहते हैं वो साइज़ आप देख लीजिए आपके अकॉर्डिंग से। देन इसके बाद में इसमें रोटेशन का जो इफेक्ट है वो आपको लगा देना है यहाँ पे सिंपल, और बाहर जा कर के कितना आपको इसको मूव करना है वो आपको सेट कर लेना है। देन इसके बाद देखेंगे तो रोटेशन इस टाइप से देखने मिल जाता है। स्केल आपको बढ़ानी तो आप स्केल बढ़ा सकते हैं। देन सिंपल आपको करना क्या है कि यहाँ पे जैसे कि मैंने इसकी स्केल जो है पूरा बढ़ा दिया है, तो इतना स्केल जैसे कि मैंने बढ़ाया हुआ है। अब इसके ऊपर आपको इफेक्ट डालना है, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ टिंट इफेक्ट। टिंट इफेक्ट में डालने के बाद में सिंपल कलर जो है हम वही चूज़ कर लेंगे। तो जैसे कि मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, अब इसका जो कलर है यहाँ पे मैंने चूज़ कर लिया सिंपल, या फिर मैं कॉपी कर लेता हूँ इस इफेक्ट को और इसमें आकर के मेरे को पेस्ट कर देना है। तो ये देखिए सेम कलर हमारा यहाँ पे आ चुका है। देन यहाँ पे हमको डालना है सी सी ब्लॉबलाइज, ठीक है। तो यहाँ पे हमको इफेक्ट डाल देना है। देन इसके बाद में यहाँ पे हमको चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पे चूज़ है, यहाँ पे प्रॉपर इसको यहाँ पे अल्फ़ा कर देना है। देन यहाँ पे इसका जो सॉफ्टनेस है इसको कम कर देंगे हम, तो सॉफ्टनेस समथिंग हम रखेंगे पॉइंट फाइव और कट अवे जो है इसका साइज़ कम कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से जो है इसको सेट कर लेना है प्रॉपर। तो डिज़ाइन आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से सेट कर लेना है। यहाँ पे हमने इसको मास्क कर दिया है। अब यहाँ पे प्रॉपर कुछ इस तरीके से डिज़ाइन जो है आपको देखने मिल रही है। अब कलर वगैरह जो है इसका आप कम ज़्यादा करके देख सकते हैं। जैसे कि मैं इसको थोड़ा सा ब्राइट कर दे रहा हूँ ताकि थोड़ा सा डिज़ाइन जो है प्रॉपर तरीके से दिखाई दे यहाँ पे। देन इसको जो स्केल है कम ज़्यादा आपको जितना भी रखना उतना आप रख सकते हैं, बट यहाँ पे आप देखेंगे लुक उतना अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है। तो सिंपल इसमें हम क्या करेंगे, कर्व्स इफेक्ट अप्लाई कर देंगे। तो ये देखिए मैंने कर्व डाल दिया। देन इसके बाद में इसको थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे और यहाँ पे इसको थोड़ा सा डाउन कर देंगे। देन इसके बाद में आपको क्या करना है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो डिज़ाइन है वो और भी ज़्यादा यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा लगना चाहिए देखने में, तो इसको थोड़ा सा आप कम ज़्यादा करके एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए समथिंग आपका जो लुक है ओवरऑल इतना समथिंग देखने मिल रहा है। तो ये देखिए पूरा जो बैकग्राउंड है वो हमने इस तरीके से यहाँ पे क्रिएट कर लिया, मंडाला इफेक्ट। अब ये रोटेट होते हुए जाएगा। अब इसका जो बैकग्राउंड वगैरह आपको जो डालना है वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। अब सिंपल एक नया कंपोजिशन क्रिएट करिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक नया कंपोजिशन क्रिएट कर लिया है और यहाँ पे आकर के इसमें मैं दोनों इंपोर्ट कर लूँगा। फर्स्ट एंड सेकंड कंपोजिशन जो है यहाँ पे मैंने इंपोर्ट कर लिया है। अब फर्स्ट वाले का जो साइज़ वगैरह है वो आप एडजस्ट कर सकते हैं, टेक्स्ट का कितना आपको रखना है कितना नहीं। तो ये देखिए इस तरीके से जो है यहाँ पे पूरा ओवरऑल बन चुका है। तो इस तरीके से जो डिज़ाइन है आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जैसे कि मैंने मंडाला की जो डिज़ाइन है इस तरीके की बनाई हुई है, आप चाहें तो खुद की बनाई हुई डिज़ाइन भी यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे यदि आपकी खुद की बनाई हुई डिज़ाइन होगी तो वो और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी देखने में, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को जो ये पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए, मैं जल्द से जल्द उस टॉपिक में वीडियोज़ लेकर के आऊँगा। और मैं मिलूंगा एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए take care and be creative.